कई वर्षों से चुवा है, अब कुछ ऐसी बाते जो हमारी जीवन के अंगर परिवर्तन कर सकती हैं, हमारे सोच को परिवर्तन कर सकती हैं, कुछ ऐसी चोटी चोटी बाते हैं आज मैं आपसे रखेंगा, लेकिन कोई भी यात्रा की जाती है तो उसको अखेले करने का मज़ा गोग है तो आप लोगहEmेe का देनने में जोबि आप पूछंगा जो भी आपसे कुछऊंगा की सबकुर देंगी या करना सब देघे टेज श्रै थे चल्री समय की सुई भी बहुत से जी से चल गए है तो हम लोग बड़ी छोटी चोटी और ऐसी बाते करेंगे जो आज हम यहां से कुछ अपनी जिन्दगी के लिए अनुखा मेका शांगी आज के मानव की लाइफ अगर देखी जाए तो वह बहुत सुंदर बात मुझे दिहां में आज यह आपको बताने चांगा के वरी एक फ्रसी आजोरत्व कर्पारा करता सोर्य को फर्मातना द्रस्टा चाहिए मैं चाहिए के लिए आधाकर थेंके जहां पर वो मुंबत्ती बुझे इन नहीं जहां पर जो तिर पो चाहिए तो उसने कहां यह तो बहुत बढ़ी आता है तो उसने कहां कि अगर तेरा फिर भी इच्छा पूरी ना हो तो दूसरी मुंबत्ती को जलाना और पूरा विश्ण में जाओ और जहां पर वो बुझे मात खुदाई करना तुने जो चाहिए वो राफ होगा फिर भी इच्छा में जाना नेकि बुझे हो जाए दक्षित इशा में नहीं जाओं चाहें कुछ भी बजाए दक्षित इशा के अंदर बिल्कुल नहीं साथ तो उसने का ठीक है जैसे ही खर्म अपना गए तो उसने अपनी पहली मुंबत्ती को जलाया और फटा पर प्रश्चन विशा की जा रहा था मुंबत्ती बजी और उसने खुदाई की तो उसने देखा कि सूनी के शर्कियों का एक बहुत बड़ा बैग जल्दा वोस्को प्राफ हो और जैसी उसे बिला उसे ब प्राफ की और जाने लगा तो अंदर से थोड़ी सी खटकर बुई कि पर्श्चन में यह मिला तो पूरम में दरूर कुछ खास बात हो तो उसने अपनी दूसरी मुंबत्ती बुचला और दूसरी मुंबत्ती जला कर वो पूरम दिशा की और गया और जहां पर वो मुंबत् मेरे पुष्टें उनका भी काम इसे हो जाएगा उसने उन सब को अपने साथ लिया और लेकर अपने घर की और जाए रहा था कुछ सोह मिली ही अपने घर से दूर था लेकिन मन में फिर एक कौतुम ता भी पूरम में इतना पश्चन में इतना तो उत्तर में कोई खास बात ह यहां उत्तर में भी जाके देखता हूं उस्का उतने पीसरी मुम्बथी जलाई और तीसरी मुम्बथी जलाकर वो उत्तर देशा की और चाना आणक कि जहां पर मुंबती बुजी वहां उसने खुदाई की तो वहां उसे बहुत बड़ा एक सोने का रत उसके ओपर स्वन्ड के आभूशन कितनी ही अंगिना तरशक्तियां उसे मिली और उसके लिखा था तो में जो चलिए बोले जाओ उसने कहां अब तो मेरे एकिर्स जन्मों का ही बिल्कुल भाग सब कुछ बदल गया अब मुझे कुछ और नहीं चाहिए अब मैं इस पर सवार ओकर अपने घर की हो जाने तो घर से कुछी मील दूर था जब घर पर जाने ही वालता घर वाले वेलकम करने के लिए खड़े थे उसके मन में फिर हल्चे दो ये उसने कहां पूरण में इतना पर सचבר में इतना उत्तर इतना और मैंना जुत Nah本 को जो ना करने को कहा जाये वो उसका करने का मंघ Hack तो उसने it in बेद जरूर जाओगा तो अपनी मुंबती जलाकर वो दक्षिन दिशा की ओर चल दिया जहां पर वो मुंबती बुजी मन बिल्कुल साथ में आसमान पर था उसने तेजी से खुदाई करने आरंब करी और देखा तो एक बहुत बड़ा द्वार उसके सामने आया उसने का बस तो पतना है किया मुझे मिलेगा अंदर वो गया तो बहां उसने देखा कि भुरा घटी पशीरें के अंदर नब कर दारए बड़ दब रृऀ एक यहे अक शल मुझे कर रहा है तो संने कर तुम्हें अजाद करेगा और तुम्हारी जागे हो तो आज माना जीवन हो है तो कि आज माना जीवन हमारा इसी प्रकार हो जाए अगर हम आज सम लोग मेरी ठाव से 17 लोग हम लोग बैठे हैं हम आगे बढ़ने से पहले एक प्रशन अपने आप से सब पूछते हैं और वो प्रशन हमारा अपने भी होगा कोई और आसपास में डिसाइड करके आंसर नहीं करें और अगर आपको लगेगी प्रशन गलत है तो उसको हम लोग चेंज भी कर सकते हैं लेकिन प्रशन का उत्तर हर एक यक्ति जो यहां पर बैठा है एक एक यक्ति हैं डॉक्टर है न सक्राइं हो हमारे साम ने खूल कर रखते हैं रशन है कि हम अपने जीवन में पैसे के लिए काम करते हैं दूसरा हम अपने जीवन में खुशी के लिए काम करते हैं और तीसरा हम अपने जीवन में पैसे और खुशी दोनों के लिए काम करते हैं कि अपने मन से पुशिए कि मैं अपने जीवन में क्यों कारे करता हूं घबराना नहीं यह भी नहीं सोचना कि दूसरा क्या सोचेगा लेकिन जो मेरा मुत्तर है वो मुझे देना फिर हम लोग मिलकर अनलाइस करें ओके कौन-कौन अपने जीवन में केवन पैसे के लिए काम कर कौन-कौन अपने जीवन में खुशी के लिए काम करते है फिर वान दू प्रिजएवन में पैसे और खुशी दों में हम चेंज भी कर सकते हम कोई दिक्कत नहीं है we can change it also में आपसे क्या पूछा था कि मैं आपसे एक प्रश्म पूछा अगर आपको प्रश्म ठीट नहीं लगे तो चेंज कर देखा नहीं तो उसमें से एक उत्तर देखा अब उत्तर बताईए कि जीवन में मुझे खुशी के लिए काम करना चाहिए या खुशी से काम करना चाहिए जोर से आंसर करिए बताईए तो आपने तो बोला नहीं आपने तो का में खुशी के लिए काम करना रभात मैं अपने जीवन में कारे कर रहा हूं सबीरेते शाम काम कर रहा हूँ अपनी उम्र में आगे काले करते करते बढ़ रहा हूँ और खुशी की प्राग्ती मुझे बाद में होगा हूँ और जब यह सोच लेकर हम आज अपने जीवन में हम नहीं 99% ऑप दी मानम जो हैं जो हमारी जेनरेशन हैं जो हमारे लोग हैं करूंगा तब मुझे खुशी प्राप्थ होगी तो जीवन में खुशी हमेशा हमको दोका देती रही अगर आज हम केवल एक कॉंशसनेस को चेंज करें कि खुशी के लिए नहीं खुशी सेकाजे करना है केवल एक शब्द का अंतर हमारी कॉंशसनेस को हमारे जीवन जीने के तरीके को बदल देता है आज यही हमारे मत जीवन में प्राब्लम है आज में यह उतले में आ रहा था तो एक बहुत बड़े लिवायर इंडिया की बनुपी टॉप फार्म्स है उनके ओनर मेरे साथ ट्रावल कर रहे थे जनरली बात चीप नहीं होती लेकिन बात कर रहे थे तो रहने इंट्रोडक्श ओ ऐसा कोई नहीं साथ हार चीज गोश कर और गजोर की उटाब्लक्श है कि अनकी पांट चीजों में इन लिए इस तो आप सब को यह बreens पर वेखने की जयोर although regular चीजें जीवन में आंगर, आंगर का बच्चा, इरिटेशन, उसका कॉंसिक्वेंस, डिप्रेशन, फोर्थ चीर, जेलेशी, एंद फिर्थ चीर, हेटरेट, और छटी चीर, जो चोड़ी एसोसेटिट होती है, जीवन के अंदर, एक्सपेक्टेशन, होती है सबको कभी-कभी, होती है तो आजम इसको बहुत सुंदर रूप से, बहुत संक्षेट में अनलाइज करें, बहुत संक्षेट में, और ये अनलाइज ऐसा होगा, कि आज अपने जीवन को परच्चाई के सामने उतरे देख पाएंगे, बिल्कुल जीवन का रिफ्लेक्शन जो है न, वो देख पाएं तो किल दो गुड़ों की जीवन के अंदर आवशकता है, जानते किल दो गुड़ों की आवशकता है, अगर अपना प्रतिवेंद हमको देखना हो, तो जीवन में किल दो गुड़ों की आवशकता है, पानी में अगर अपनी परच्चाई देखनी हो, तो किल दो गुड़ों की आवर्षकता है एक है पानी का स्थिर्ण नहीं है तो बहुत होना वह सकते हैं उर ऑनने प्रतिविंद्ध नहीं और खते हैं नहीं गोटीर में सोचिंगा के ख़ींद्ध oss मानी चुना भी एवूर्षक हैं और बानी का ऩा हुआ भी आज़िक है और ये पता है क्या चीज़ है? ये हमारे सारे मन की बात है. आज जब हम इस हॉल के अंदर बैठे हैं, तो एक चीज़ जो जीवन में सदा चलती है. हर जटी सोचना है आपर. सदा, कोई भी कारे जब से हम पैदा होते हैं, और हमारे जीवन के अंदर तक एक चीज़ जो सदा हमारे साथ associated होती है, वो है हमारा मन का विचार. मन हमारा लगतार सोचना है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौता, विचार के बाद विचार, विचार के बाद विचार, विचार के बाद विचार चलता ही जाता है. एक मानव मन का विचार एक दिन के अंदर पचास हजार थोट्स जिनरेट करने की केपिबिलिटी रखता है और उन 50,000 थोट्स के अंदर में से केवल 2% थोट्स पॉजिटिव और परपस्फुल थोट्स होते हैं रेस्ट 90% थॉट्स नेगेटिव और वेस्ट थॉट्स होते हैं यह साइंस के एक्स्टरीमेंट जिसमें आपको बतारा हैं लेकिन एक चीछ हम लोग नहीं चाहिए जिसको आज हम यहां पर अनुभव भी करेंगे प्रूव भी करेंगे और उसके बाद अपने जीवन में परि अलत तरीके से असर दलता है अब हम उसको चेक करते हैं सबसे पहले मेरे जीवन मेरे मन के अंदर उपन किया हुआ विचार सबसे पहले मेरे अपने मन को अनुभव कराता है किसी दिन मेरा मूड बहुत अच्छा होता है और किसी दिन मेरा मूड खराब होता है होता है सभी के switch off है उस दिन आपको कुछ भी चेक करने की जरुवक नहीं केवल अपने मन के अंदर चेक करके देखिए कि मेरे मन के अंदर किस प्रकार के संकल चल रहे हैं और जिस दिन मेरा मन बहुत खुश है, मेरा मन बहुत पावरफुल और शेश संकल जन्रेट कर रहा है, उस दिन मेरा मूट कैसा होता है? कैसा होता है उस दिन? बहुत बढ़ी होता है तो सबसे पहले, every thought that I am generating, it makes me feel the way I am feeling today, naturally तो मेरे मन का एक-एक संकल, सबसे पहले मेरे मन के उपर असर डाहता है, उसके बाद वो मान नहीं देता, वो विचार तेजी से मेरे शरीर के 60 trillion cells पर जाकर radiate करता है और उनको जाकर capture कर लेता है, चाहे वो liver है, चाहे वो heart है, चाहे वो brain है, चाहे वो kidneys है, चाहे वो muscles है, every thought has a significant influence on my body, experiment करते हैं आज लिए, जिस दिन, जिस दिन, आपका mood खराब हो, आपका mood बहुत खराब है, शरीर पर कोई भी problem नहीं है, उस दिन काम करने का मन करेगा या नहीं करेगा, बताएं, everybody, yes or no, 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 just till मेरे शरीर को छोट लगी है, I am really injured, शरीर मेर कोई इंजरी है, लेकिन मन का कोई, मन के अदर कोई बहुत खुशी की news बिलती है, something that I really feel like celebrating, मेरे को लगता है कि ये तो बतकुल बहुत something which is very nice and very, which makes me laugh, gives me a lot of happiness, उस दिन में शरीर की बिमारी को भी भूल कर, क्या मैं celebrate करता हूँ या नहीं करता हूँ, बताएं, करता हूँ, तो क्या शरीर ज्यादा पावस्पुल है या मन ज्यादा पावस्पुल है, मन का एक विच्चार आपके शरीर के ऊपर जाकर डायरेक्ट रूप से आपके शरीर को capture कर लेता है, और इसका practical रूप है, कि जब मरीद आपकर आपसे बोलता है, डाक साम, आपसे बात करके ही मेरी आज़ी बिमारी दूर हो जाती है, क्यों हो जाती है, क्योंकि डॉक्टर ने दवाई नहीं की है, लेकिन डॉक्टर जब प्यार से बात करता है, तो वो मरीद के मन का दर्ड एकदम घीच लेता है, और बिमारी की महसूसता एकदम कम हो जाती है, तो हमारे मन का विचार सबसे पहले हमारे मन को control करता है, उसके बाद हमारे शरीर के उपर अफ़र नालके, हमारे शरीर की संपूल प्रडानियों को डायरेक्ट अपने control के अंदर ले आता है, उसके बाद वो भाने होता, जिस व्यक्ति के लिए आप विचार निकालते हैं, चाहे वो व्यक्ति यहां पर है, चाहे वो व्यक्ति अमेरिका में है, औस्ठेलिया में है, कहिन कितने भी हजारों मेर दूर है, लेकिन अगर आपके मन से किसी के लिए सच्छा प्यार या सच्चा या नेगेटिव विचार मिलता है, वो विचार तीरी से लेलेट होकर आपके मन आपके शरीर से बाहर निकलकर उस विखती के मन तक जरूर पहुचता है किस-किस को यह experience है कि कभी-कभी हम लोग कहते हैं कि यार अब भी तो मैं तुमको याद कर रहा था और तुमारा फोन मुझे आ जाता है किस-किस के साथ होता या आद अगर बताएगे को यह अथा है किसके साथ यह नहीं होता everybody experiences this everybody experiences this क्यों होता है क्योंकि मेरे मन की शक्ती दूसरे व्यक्ती के मन को directly जाकर influence करती है आज कल क्या होता है देखा है रिष्टों के अंदर relations के अंदर संबंदों के अंदर हम लोग आपस में बात चीज़ भी नहीं करेंगे लेकिन मेरा negative विचार मेरे husband तक जाता है husband और wife के बीच में relation बच्चों और माबाद के बीच में relation हमारा अपने professional colleagues के साथ relation, doctors और patient का relation बात करने की जरुवत नहीं है केवल vibration काम कर रही है अगर मेरे family के अंदर anger है अगर मेरे family के अंदर hatred है, resentment है rejection है jealousy है, depression है, understanding नहीं है, satisfaction relations के अंदर नहीं है कुछ भी चेक करने की जरुवत नहीं है केवल अपने मन के अंदर जाकर चेक करें कि किस प्रकार की energy किस प्रकार के vibrations मैं अपने उस व्यक्ति के लिए बाहर रेगले कर रहा हूं लोग बोलते हैं कि doctors और patient का relation बहुत कराब हो चुका है हर patient आका doctor को शक की नजर से दिखता है हर patient समझता है कि कहीं कुछ और इसका interest ना हो लेकिन ये केवल vibrations का खेल है vibrations का खेल क्योंकि अगर मैंने अपने मन के अंदर कोई negative feeling निकाली अपने मन को मैंने दूशित किया वह vibration वहां तक नहीं रुखेगी वह vibration जाकर मेरे संबंधों के अंदर मेरे relations के अंदर मेरे relations के साथ मेरे patients के साथ भी जाकर ओले लिए उनकरती है और यही मेरे इलेशन्स को स्पोईर करती है उसके बाद क्या होता है? उसके बाद ये संकल्बों की एनरजी मेरे मन, मेरे शरीर, मेरे संबंदों और संबंदों के साथ चौती जगे वो कहां जाएगी? कहां जाएगी वो? वो जाएगी हमारे environment के अंदर हमारे इंवाइमेंट के अंदर हमारे मौहल के अंदर कहते हैं आजकर दिल्ली की और देश की हवा बहुत खारा है बहुत गुस्ता है क्यों क्योंकि हमारा हर संकल बाहर रेडियेट करता है आजका मानव चेक कर आजका मानव नेगेटेव सुनता है कोई भी चैनल की और सवेले आज उथकर अट बाली को नेगेटेव नेगिटिव हम सुनते हैं, नेगिटिव सुनकर हम लोग नेगिटिव एनर्जी को अंदर एब्सॉब करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं अर्था हम उसको अपनी एनर्जी फील्ड का पार्ट बना लेते हैं वो नेगिटिव एनर्जी मेरे संकल्पों के अंदर जम जाती है और हर फॉट प्रोसेस के अंदर वो इंफ्लूएंस करती हैं और वही नेगिटिव एनर्जी को मैं वापस पर रिफ्लेक्ट कर देता हूं नेगिटिव सुना नेगिटिव एन अंदर अबसॉड किया और नेगिटिव एनर्जी को भाकर करके बाहर नेगिटिव एनर्जी बेरीग्स करते हैं यह होता न आच ईकल कुसा इत्ना कुसा कर Recomm jours तो तुम कौं से दूपके दूपकी कर दो लो心 और आशान स्पार- क प्रोसेस्क किया, नेगेटिव ही रिफलेक्ट किया. क्या इनर्सी या या जा लिए? हर चीफ की प्रोसेसिंग, हर चीफ की जो रिफलेक्शन है वाइब्रेशन की इवन नेगेटिव जागा. और जब नेगेटिव जाएगा तो result positive रहे है martial गर्द नेगेटिव? बच्चों के साथ सम्मंद नेगेटिव, हर प्रकार से नेगेटिविटी बढ़ती जा रही है अजे रोप लेम और उनम से वही कुश्चिन किया दाज साथ, I have the best of the facilities with me best of the facilities लेकिन आजकर के बच्चों को कैसे समझाए उनके साथ हमारा relation harmonious नहीं हो पड़ता है क्यों? क्योंकि luxury exchange नेगेटिव है लेकिन एक चीज जो हम लोग energy के साथ कर सकते हैं और 99% of the people जो हम लोग इस दुनिया के अंदर हैं वो हम नहीं करते हैं वो हम energy को observe भी करते हैं हम reflect भी करते हैं लेकिन energy के साथ एक चीज जो हम और कर सकते हैं है हम एनर्जी को ट्रांस्फॉर्म भी कर सकते हैं वही सूरज की एनर्जी जो आप लगाने के काम आती है वही सूरज की एनर्जी रोश्णी देने के भी काम आती है वही माचिस की तिली जो जंगल के अंदर आप रहा सकती है वही माचिस की तिली एक दिये को भी परजवलित कर सकती है क्यों? क्योंकि उस एनर्जी को हमने पॉजिटिव और कंस्ट्रॉक्टिव रूप में चेंज करके ट्रांस्फॉर्म कर दिया कुछ नहीं करना है उसको डिस्ट्रॉइ नहीं कर सकते किसी ने नेगेटिव दिया मैंने उसको एब्सॉर्म नहीं किया उसको चेंज किया और चेंज करके वाफिस पॉजिटिव रूप में रिफ्लेक्ट कर दिया तो क्या होगा क्या होगा नेगेटिव पॉजिटिव में कि एक्सपेर्हें सब्सक्राइब करें एक्सपीरिंस करें सब्सक्राइब करना इस चीज का करना गाए Let us see and experience the magic happening here आप इखांते के लिए मुभाइल सालेट रख दीजे WhatsApp, Facebook, Bank कोई दिक्र नहीं, heavens are not going to fall अगर कोई चीज हो जाएगी, it is not going to matter लेकिन अब फोकस काना इस हौर के अंदर, इस वखात 100 और 18 माइमस पेठे हैं Right? Okay? That means, इस हौर की एनर्जी जो है That is equal to the energy emitted by the 80 or 100 माइमस Yes, को पता है यह? Yes, yes अजर हम लोग यहां पर आपस में एक दूसरे के लड़ते हैं एक दूसरे को abuse करते हैं यहां का मौल हम लोग बहुत खराब कर लेते हैं यहां का मौल बहुत कुरोद का मौल हो जाता है यहां की एनर्जी बहुत कम हो जाती है ऐसे समय पर एक लेती उस गेट से तेजी से एंटर करता है उसका मन बहुत डिस्टर्वड है उसके मन की एनर्जी अल्रेडी बहुत कम है वो अंदर गुस्से में आता है और यहां पर देखता है कि यहां पर लोग आपस में आपस में लड़ रहे है लड़कर एक दूसरे के उपर गुस्सा कर रहे है तो ऐसे समय पर जब वो अंदर आएगा तो उसका गुस्सा करने का चांस ज्यादा होगा या शांत होने का चांस ज्यादा होगा जोर से बताएं, गुस्टा करने का चांस जागा होगा, क्योंकि यहां की एनरजी बहुत, क्यों प्लेटर दोग देख रहा है, होड़ी यहां पर लोग लग रहे हैं, और वो भी आकर चिलनाने बच जाएगा, अब दिखो क्या होगा? अब हम लोग, केवन एटी लोग यहां पर रहे हैं, और हम बहुत शांती से, प्यार से, we are talking about positive things, यहां की एनरजी बहुत हाई है, it's a very very high energy field here, ऐसे शांती के atmosphere में, वही व्यक्ती, with और कम एनरजी, बहुत तेजी से अंदर आप रहे हैं, जब वो अंदर आएगा, और यहां पर देखेगा कि यहां की एनरजी बहुत है, सब लोग शांत हैं यहां पर, तो उसका गुसा करने का चांस जादा होगा यह शांत होने का चांस जादा होगा? जोर से बताएगे, शांत होने का चांस जादा होगा, उसको गुसा दिनाने क उसको शान्त करने की जिमने मारी किसकी किसकी बताये किसकी. कि उसको शान्थ करने की जिमेवारी इस हौल की एनर्जी की, रैट? Yes or no? Yes or no? क्या ये कहना एनर्जी अगर पॉजिटिव है, तो उस पॉजिटिव एनर्जी में से एक कंटिब्युशन मेरी पॉजिटिव माइन का भी है, Yes or no? तो क्या ये conclude करना appropriate होगा कि अगर भूगेक्पी यहाँ पर शान्थ होता है तो उसको शान्थ करने की जिम्मेवारी भी मेरी है कौन को नेखी करता है इस बांस है Everybody को देख रहे अगर जीवन की एक ये equation आप समझ जाएंगे अगर जीवन की एक ये balance आप समझ जाएंगे तो जीवन जीने का तरीका बदर जाएगा अब इस हॉल्ट की energy को आप अपने घर की तरफ ले जाकर transform कर दीजिए अगर ये हॉल्ट आपका घर है घर में अगर हम लोग एक रिखती सबके करने की दववत नहीं है सबके करने की जरुवत बिलकुल भी नहीं है और हो भी नहीं पाया लेकिन अगर एक व्यक्ती या दो व्यक्ती अपने घर के अंदर energy field को हाई रखते हैं तो अगर बाकी लोग negative आकर भोलेंगे भी तो भी क्या मैं उनको neutralize करकर positive कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा अगर मैं अपने vibrations को अगर मैं अपने मन की परस्थिती को positive करता हूं तो बाहर की परस्थिती मेरे according change होकर environment को, व्यक्ती को, समाज को, देश को और विष्ष को परिवर्तन करने की शक्ती रखती है This is the power that a single human mind has This is the power we have We don't realize that हम सुषते हैं वो भी नहीं करेगा, तो मैं क्यों करूँ वो तो करता नहीं, तो मैं क्यों इस चीज को incorporate करूँ आप परमात्मा कहता है कि अगर परिवर्तन करना है, तो सबसे पहले किसको करना है दूसरे को करना है या मुझे करना है मुझे करना है एक दिन ट्राइ करते देखिए Only one day you try creating this positive energy आपका जीवन जीने का तरेका बदल जाएगा मन शांत होने लगेगा परिभार का और घर का atmosphere positive हो जाएगा जिस patient को convince करने में जिस patient को समझाने में एक एक घंटा लगता है वो शक्की नजर से देखता है जब आपके मन की pure vibration निकलेगी आप उसको दो शब्द भी बोलेंगे आपके दो शब्द उसके मन को stable करने के लिए और capture करने के लिए इनाफ होंगे इतनी शक्ती है हमारे pure vibrations एक बात बगाएगे कौनसी equation और कौनसा balance right है कि when world is peaceful जब विष्मे शांती होगी तब मैं शांत हो जाओंगा या जब मैं मैं शांत होंगा तब विष्मे शांती होगी बताएगे जब मैं शांत होगी जब मैं शांत होगी जब मैं शांत होगी तो वो परिवर्तन बाहर अटोमेटिकली जाएगा बाहर की परिस्तिती के अदर पावर नहीं है हमने अपने जीवन के अदर इस चीज़ को अनबफ किया परमात्मा ने ये नहीं गुला कि आओ और आकर तुम के अवर भजन की तर मेडिटेशन करो नहीं परमात्मा जो मेडिटेशन सिखाता है वो हमें जीवन जीने की कला सिखाता है वो इतना सुन्दर जीवन जीना सिखाता है कि आपके घर का Vibration आपके professional circumstances, आपके hospital का Vibration आपके professional relations का Vibration, आपकी social life का Vibration completely transform जाता है because of your own positive thought process तो आज समय हुआ है आज हम केवल दो exercises यहां से लेकर जाएंगे करेंगे सब्सक्राइब करेंगे एक्जाम्पल के साथ करेंगे एक्जाम्पल के साथ अज पहनी चीज़ जो हम लोग अपने जीवन में Unubuff करते हैं एक word जो मैं बहुत commonly अपने जीवन में देखता हूं वो लोग हम अपने जीवन में Unubuff करते हैं कि हमारे जीवन में Anger, हमारे जीवन में बहुत बहुत growth और इरिटेशन आना, डिप्रेशन आना, ये प्रैक्टिकली आज हर मानव के जीवन में ओमनी प्रेसिंट हो क्या है किसी ना किसी मातरा के अंबर, किसी ना किसी चीज के अंदर ये आ जाता है कौन कौन अपने घर की किचन के अंदर जाते हैं, सभी रुख जाते हैं कभी-कभी, कौन कोन अपने घर के अंदर जाते हैं, सभी किचन के अंदर जाते हैं, एक बात मैं आप सबसे पूशना जाता हूँ, सब बता रहा हूँ, आपकी किचिन के अंदर चीनी, नमक, तेल, कामनमसाले, आठा ये कीचिन में आगे रख़ा होता है यह इको डाट करके, स्टोर करके पिछाए यल्मारी में बन करके रकते हैं, कहां रखने बताहें? कहां रखते हैं, बताहीं, जो से बताहीं, आगे क्यों रखते हैं? क्यों जोड़ से बताई है डेली यूज होता है कई बाई यसा लगता है कि डेली में भी बहुत जाड़ा कॉमन नहीं यूज होता है तो जैसी दर्वा तो यह उसको निकाला और हमने उसको यूज कर दिया तो ऐसे ही आज हम लोग अपने मन की किचन के अंदर शाते हैं अगर कोई situation आई तो उसके अंदर immediately मुझे कुरोद आता है या प्यार आता है second चीज एकस्पेक्टेशन आती है या acceptance आती है नमब तुर जैलेसी या hatred या irritation आती है या satisfaction और relaxation आता है naturally मेरे जीवन में किसी भी negative परिस्तिती के अंदर बाहर क्या आता है क्या आता है क्या आता है पता है अगर मेरे जीवन में मुझे क्रोध आना natural है अगर मेरे जीवन में irritation हर छोड़ी छोड़ी बार पर होना natural है अगर मेरे जीवन में हर गती के लिए अंदर टोटो रगना उसे expect करना कि उसको इस तरीके से मेरे लिए करना चाहिए ये natural है यानी मैंने अपने मन की kitchen के अंदर सारे ये मसालों को आगे रखा हुआ है जो चीज़ common है वो मैं daily use करता हूँ और जब मैं उसको daily use करूँगा और सालो सालो use करूँगा तो हर परेस्थिती के अंदर वो मुझे commonly बाहर निकले का इस अंगर normal और लॉब शुद बी नार्मल बताईया आप लोग विशुद बी अनच्रल इमोशन आंगर शुद बी अनॉशन और लब शुद बी अनॉशन बताईये तबिगो अनुशन अच्पेक्टेशन नॉशन और एक्सेटर्स इस नॉशन बाईये अनॉशन जो चीज नार्मल और जो चीज नैच्रल है उसको हमने अपने मन के अंदर पीछे पैक करके दूर रखे हैं। और सालों सालों तक यूज नहीं किया और जब आमने उसको यूज नहीं किया तो कोई भी परिस्तिती आई उसा नाचुरली हो जाता है इरिटेशन तो नाचुरली हो जाती है और कई लोग बोलते हो तो बहुत जरूरी है जिसके विन आजकल काम का चलता है क्योंकि उसको हमने आगे रखा हुआ है तो आज यहां से जाएंगे शरीर के लिए भी भोजन करेंगे शरीर के बोजन के साथ-साथ आज अपने मन के अंदर एक जो पुराने पैट उरीजनल मसाले है ना जो उरीजनल हमा रहे है इस लिए आज मेरे अनुसार मैंने तो एकस्पेक्ट किया था कि आज मटर पणीर बनेगा घा आए तो घिया दो नेके सब्सक्राइब करेंगे जैसे कहूँगा मैं इसको बताओ एक से मैंने पूछा कि stress क्यों होता है तो उसने मुझे बोला कि sir मैंने expect किया था कि आज कि एक television serial के अंदर वो व्यक्ति उसके साथ ऐसा करेगा उसने ऐसा नहीं किया तो मेरा मैं खाना हो गया और मैंने खाना देखा रहा है मैंने का बहुत बड़े आज तो आज हम लोग क्या करेंगे दो दिन के लिए ब्रमा कुमारी उसनाम यह नहीं बोलता कि हमेशा के लिए करो हम पहले यह कहते हैं कि दो दिन ट्राइका जो चीज दो दिन अच्छी लगेगी उसको लोग रोज अपने जीवन में अन्मभव करना चाहिए तो कल से लोग और परिस्तितियां ठीक है कल से लोग और परिस्तितियां आपके एकॉर्डिंग नहीं होंगे आपने सोचा है कि वो इस तरीके से करें आपका कप्रा यहां पर रखा हो लेकिन वो आपके एकॉर्डिंग नहीं है तो क्या करेंगे आप गुस्ता करेंगे या मुस्तार करेंगे जलओ कोई बासने आजे इसी तरीके से नहीं बता, भीज़ा क्रेंगे एक वृब कि कहरेंगे, क्या करेंगे, एकसेप्ट करेंगे किसी बच्छे ने कहा या बाइप ने कहा कि आज यहां पर चलना चाहिए आप कहिए नहीं यहां जाना चाहिए यह नाच्रल होता था लेकिन अब क्या कहिए चलो आज तुम्हारे भी तरिके से सही हमारे स्रमगंतों की खुशी दाख पर लगी है जाए स्मॉल पीडियर जाए जाए सिंपल कॉंशिसनेस जाए सिंपल चेंज भी के चेंज तवरे वी लिफ अवर लाइफ कि ईकल देखना नर्स ने आपके अ्षिर ने किया ने आकके अक्रॉंडर ने आपके अपके अर्शिया नहीं किया क्लिक्स में आपकी जगे पर चीज नहीं AW आज ऐसे नहीं हुआ, आप इसको इस तरीके से कर दिना, देखो, इसको यहां पर रख देना चाहिए, कोई बात में तुम्हें नहीं रखा, कल से ऐसा रख देना, rather than losing your temper, losing control and अपनी एनरजी को कट-कट-कट-कट-कट करके हुचाना चाहिए मुझसिया, आज पूछ रहते हैं कि कैसे feasible है, तो मैंने उनसे एक बात मुची, मैंने का सर, एक बात बताएगे, हम इंदिगों की फ्लाइट के अंदर आ रहे हैं, मैंने का सर, एक बात बताएगे, अगर इस फ्लाइट का पालेट, गुस्से भाला हो, ड्रंक हो, स्मोकर हो, औ बहुत नेगेटिर यक्ति हो, और आपको इस बात पता है, और वो नशा करके आया हुआ, और प्लेन के अंदर बैठा होगा है, आप बैठेंगे उसके अंदर, मैंने का बिल्कुल नहीं बैठूगा, तो मैंने कहा, यह हमारा मन है न, इसके भी पालेट हम लोग है, अगर हम मारा यह पालेट है, यह भी गुस्से बागा है, यह भी बाद बाद पर क्रोड करता है, यह भी इरिकेट हो जाता है, तो यह व्यक्ति गाडी परफेक्ट चलाएगा, यह एक्सिडेंट मार देगा कही न कहीं, एक्सिडेंट मारेगा, पक्का मारेगा, अन कंट्रोलिमन तर बहुत जरूरी है, जो मैं आपको जरूर सुनाना चाहूंगा, हां? वो क्या है? अगर किसी एक्ति ने आपके साथ आपसे सुना, आज से, और सचा आज़ा करना, बिलकुत दिल पर ढात रखे, औरने साथ सरे के एक्ति करेंगे, आपसे 10 साल पहले, 20 साल पहले, 2 साल पहले, एक साल पहले, या एक मेले पहले, आपके लिए बहुत पुरा क्या हूं, वो क्या है, जिससे आपको बहुत अंदर से कर्ष्ट महसूस हो, आपको लगाओ कि नई, I am hurt, बहुत अंदर से मेरा मन खराब है, और वो व्यक्ति, आज सड़न दी आपके सामने यहां पर आ जाता है, आपके मन में से उसके लिए positive vibration निकलती है, या negative निकलेगी, सच बता ना मता है, जोर से बताएगे एक बात, negative vibration निकलती, 99% अभी लोग बूलते है, negative निकलती है, अच्छा क्यों निकलती है, Can anybody answer? एक positive बोलते हैं, very good, positive is very good, लेकिन अगर बाकी लोग बोलते है negative, तो क्यों निकलती है, negative कोई बताएगे, anybody, can anybody? वो याद आता है, अच्छा क्यों याद आता है, आप बताएगे, क्यों? Yes? Same thought आता, same thought क्यों चलता है, क्योंकि? क्योंकि उसको मैंने यहाँ पर store किया हुए, और हम लोग पते हैं, बहुत सुन्दर बाद बोलते हैं, हम लोग ब्रमा कुमारीज में इस बाद बोलते हैं, कि अगर किसी ने आपके लिए बुराद किया है, सद Syria कि अॉछ किसी के आपके लिए बुर्रांग किया है और वो कहा है मैं महत नहीं करूंगा अपने मरने तक मात नहीं करूँगा, मैं कहता हूँ ठीक है, शम्शान माटते हैं उसको अपने साथ लेकर चाहूँ, कोई बात नहीं है, लेकर जाओना कोई दिक्कतारी बात नहीं है, और गुसात करना भी चाहिए, क्योंकि उसने आपको नुक्सान बचा जाए, तो वो आपको नहीं करेंगे, एवरीबडी विल डू देस एक्सरसाइज, पूरा हाथ ऐसे उठाएजे, कल से पांच दिन के लिए केवल एक एक एक्सरसाइज करेंगे, आप उस एक्सी पे गुसा करो, एलाओ, लेकिन एक एक्सरसाइज, कल से घर के अंदर, जब सफाई होगी, कि अप्सराइज भूड़ के अंदर पांच दिन के लिए एकटा करेंगे, रडी, अच्छा, एवरीबडी बडेडि, ओन्ली पो पाई प्रांप के डिस्कांप, लू निग पो टू दिन के लिए, अच्छा, घर के सपाई आपको रोज ज़िए, आप बन के सवाँ करना चांद अगर एक व्यक्ति ने एक बात मुझे आज से 20 साल पहले बोली और उस बात को मैंने अपने मन में स्थान दिया और रोज मुझे 365 दिन में 365 लोग मिलेंगे आठी हुं और हर व्यक्ति की बात को मैं अपने मन में स्थान दो गां तो मेरा मन मन रहे गाता हुद्ग कोजेघा घाट दात जायी ऑपा टे जोल और मन के उदर नहीं उसको माप में कर सकता है उसको माफ में करें आपने से कोड़ी पूछा कोई भी रखती मेरे cryptic का अंसर करें बुठ से कुछ वshot मेरा बहुत बैयारा जम्मित्र रहों हिहां पर वहुषए आने ते तुमसे आप शूक्त इसका उतार मुझे देना तो कि मैं आप सब भी सोचना है इस चीज को कि मैं आपके घ़ाइपर चाय आता हूँ ओके चाय पर आंप आप और आपके बहुत सिंदर देर लाइमर्य आख मेरे हाथ से चाहे गिर जाती और आपके सोफे पर जाती है नया सोफा है बेलकोड मैं आपके पास केवल तीन ऑप्षिन है आप पटापट उठकर जाएंगे, कपड़ा लाएंगे, और पटापट उसे साफ कर देगे, जब कोई व्यक्ति मेरे को बुरा बोलता है, मेरे मन को नुक्सान पहुचाता है, मेरे मन को घाब देता है, और मैं कहता हूँ कि मैं सालों सालों तक इस घाब को पुला रखूँगा, अर्थाथ मैं अपने मन को एक और चांस दे रहा हूँ, कि दस साल बार दी मुव्यक्ति आएगा, मुझे सौरी बोलते की बजायर मेरे मन पर एक और घाब दे जाएगा, वो घाब किसको, वो दर्ज किसको होगा, मुझे होगा या उस्वक्ति को होगा, मुझे होगा, इस दर्ज के साथ आप लोग रहना चाहते हैं, नहीं रहना चाहते, परमात्मा कहता है, कि अगर अपने जीवन को शाम बनाना है, तो एक गुन, एक हैबिट, आज हम सब लोग यहां से लिखा जाएगी, बहुत बढ़े हैं, परमात्मा को नंदा लेकर खड़ा है, कि आथ उन्हें ये पाप किया, मैं तरे साथ नहीं, वो हमीशा कहता है, कि मैं ते कुछ शमा करत गया, किसी से माफी मांग लिए और किसी को माफ करते है, शमा, अज़र आप किसी से शमा मांगते हैं, और किसी को शमा करते हैं, तो बदले में आप अपने जीवन में शांती ले आते हैं, आपको शांती मिल जाती है, तयार हैं, तयार हैं या नहीं, या एक दो दिन और बू जब तक purity यहां पर नहीं आएगी तक तक परिवरतल नहीं होगा और लास्ट बात, पांच मिनट के अंदर, लास्ट बात, समय बहुत हुआ है, लेकिन फिर मिन्ना जब भी होगा, तो अपनी बात में जरूर दखना चाहूँगा, क्योंकि आज से करीब 33 सोय पहले मैं बहुत छोटा था जब हमने इस जीव अन्यात्रा को आरंद किया, लेकिन एक चीज हमने अपने जीव में जरूर भी होगा, कि जब परमात्मा हमको रोज दिन की शिरुआत होता है, तो वो हमको एक अशर्फियों का बैग रोज हमको दे द है, और वो अशर्फियों का बैग होता है, 1440 अशर्फियों, वो 1440 अशर्फिया है, 1440 मिनिट जो मुझे एक दिन के अंदर मितने हैं, 1440 मिनिट, what you are gifted every day in your life, क्या उन 1440 मिनिट में से, आपके अपने लिए, अपने लिए, कि एवल 20 मिनिट हैं आपके बस, only 20 मिनिट, 10 मिनिट इन दी मानिंग, 10 मिनिट इन दी इवनिग, yes फ़गो, किसके के पास, नहीं है, मता है, जैसे जब हम मुबाईल सुनते हैं, मैं यहाप यह देख रहा हूँ है, कोई मुबाईल पे कनेक कर रहा है, कोई म्यूजिक सुनता है, तो हमारा मन उसके साथ, कनेक आपके अंदर नहीं है लेकिन हमेशा आपलेबल है और वो यह कहता है कि अगर तुम अपने शरील नहीं अपने मन को मन को जो तुमारी आत्मा का सुच्छिस्ट पापर तो साबने को तुम मेरे सामने करते हो तो अनरजी फ्लोस वंदी हायर तुदी लोगार लेर केवल दस मिनित मॉनिंग और दस मिनित शाम के अंदर अपने अपने घर के अंदर देली मेडिटेशन के साथ अपनी दिछल्या का आनम करते हैं हमारे अपने घर के अंदर मेरे फादर गैस्टन्टाउजिस्ट है मेरी मदर का अनेकोल्जिस्ट है और मेरी अपनी जोगा के बहन है she's an entrepreneur, she runs a very big IT company and they are one of the global giants in the world she has a work all over the world and they can all four of us begin our day with powerful meditation at 3.30 a.m. in the morning, very powerful क्यों? क्योंकि जब दिन की शुरुवात उस energy के साथ होती है तो एक शब्ध हम लोग यूस करते हैं it will begin is half done energy charge हो जाती है power जाती है तो फिर आप perform करते रहेंगे न it is automatically flowing in your work automatically flowing in your work और फिर पूरे दिन करने के बाद जब रात को भी हम लोग बैठते हैं रात को सुने से पहले भी हम लोग mobile silent, वो silent लेकिन पाँच मिन परमात्मा के साथ connect करते हैं तयार है करने के लिए हम दो ती किलोमेटर के अंदर आपके दौर के अंदर एक तीरत स्थानी बना होगा है every 2 km जिन आप a beautiful center understand this beautiful meditation जीवन जीने का तरीका बढ़ जाएगा Brahma Kumari is not about wearing white clothes सफेद कपड़नी पहनने है मन को सफेद करना है Brahma Kumari is not just about आप अपने जीवन के अंदर के वलाएगी meditation करिए परमात्मा आकर आपको जीवन जीने की कला सिखाता है He teaches you that the same work can be done with a beautiful consciousness बहुक्स सुंदर परिके वो का लेग किया जातन का है मैं थे अंदो मिने silence के अंदर सभी सभी लोग वाँ silence के मैं आपको meditation के दो experiences एक-एक मिने ते अंदर के बद करा होगा क्योंकि meditation is not just मैं आत्मो परमात्मा मैं आत्मो परमात्मा इसा नहीं this is not what our meditation teaches you meditation is a practical experience और आज आप रेली संजेंगे की what meditation is all about okay we did a very light music playing first stage के अंदर I will make you experience की what Brahma Kumari's meditation is all about and the second stage में हम लोग उसको actually practice करेंगे केवाद दू प्रिदे रेकुसेट्स हैं बैटना जैसे लिए बैटो कोई जिकर में नहीं लेटना है बैटना है जैसे बैटना है तो लेकिल चेहरा मुस्कुराता हुआ और आखें खुलना हुआ हुए जैसे बैटना हुए जैसे बैटना हुए जैसे बैटना हुए जैसे मुस्कुराता हुआ और जो मैं बोलुगा उसको ध्यांसवे एक्स्टेश करना डौसते बैटना हुए सोब लिए खाते मुस्कुराता है सुटेशना को हुआ जैसे बैटना है सुटेशना है शाने आपटने मरें धूको प्यार से बेगे हम सरेग matters उख से उठकर, बाहर में करकर, अपनी गाड़ी की हो जा रहे हैं। Sit down in your car, गाड़ी में बैठकर अपने गार की हो ड्राइव करें। आप अपने गार पर पहुच रहे हैं। अपने गर की गेट को के सामने देखें। Right there in front of your eyes, open करें उस केप को, अपने बेटरूम के अंदर एक चापर लगाएं। आपका बेड आपके सामने है। बाहर निकलिए। किशन के अंदर चाहें। आपकी किशन आपके सामने है। एक लास किशन में उठाएगी। एक लास पानी पीजिए। महार जो आपके गर के अंदर है, उनको हालो करें। एक स्माइल दीजिए। और फिर अपने गर से बाहर आ जाएं। गर को बंद करें। गाड़ी में बैठ करें। बैठ कर फिर इस हाल की तरफ हम ट्राइफ करें। उदर कर फिर इस हाल के अंदर आकर बैठ जाते हैं। कौन कौन गेते अपमे अपने इंकारप की तरफ हागे थाया सब्हा। यो भुशा हैं। आप लोगपन तु यहां बढ इठ वाएं हाँ? कौन गेता? यह ततने पावर! यह थो फिर भी करें। जिब आसे बाहर दोलोग इस सार्ध過去 करें। it's only a power of your mind and let us meditate शरीर को रेलाइस्ट देखिये अपने मन को कितने संकत कभी किसी के लिए कुसरा कभी रिष्टों के अंदर के जा कभी परिशानी कभी स्ट्रेस सब कुछ होते होगे भी मेरे चीवन के अंदर सुख और शांती आज शे नहीं है आज अपने मन की संभाइब करते है स्ट्रेशवें करते है स्ट्रेशप आज चाह उन्यां जाज आज खिवखने कि आज उसको जाज़ करते है, निवियात्मा का मिता, सर्वश्चांपिवान, महाच्वक्री, परंपिता, पर्मार्मार्पिता, कि आज उसको और शांदी की परिकर्प्ना में करता हूं, मेरे जीन प्यांदे, सर्च प्राद हो रहे हैं, परंपित शक्तिया, मेरे मन को त्रिप कर रहे हैं, हर एपि के लिए, हर आत्मा के लिए, हाथ से सुख, प्यार और शांदी, यही मेरा सुखते हैं, और यही मेरे जीन का लक्ष है, इस इस तिपी के अंदर, मैं अपने मन मा आपना को स्थेट करके, लापिस इस शरीट के अंदर, प्यार के अंदर, आत्मा कि लिए, हांदी, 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 हांदी. जीवन में, एनर्शी काने में नहीं है, okay? Thank you so much. Thank you.